दोस्तों, आज कई सारे बढ़िया और बड़े बड़े अपडेट्स लेकर के आया हूँ मैं आपके लिए। कौन कौन से अभी शोज़ आने वाले हैं because of shows की भरमार आने को है अगले महीने से ही, और बाकी सारे कुल मिला के अपडेट्स कई सारे हो चुके हैं। तो आज इसी से हम स्टार्टिंग करते हैं वीडियो की। दोस्तों कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है विरल, आप देख रहे हैं all about Olympia YouTube channel. सबसे पहले अपडेट से स्टार्टिंग करूँगा। बहुत कम लोग इस चीज़ को कवर कर रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है। निक वॉकर अगले साल आर्नोल्ड में आने के लिए बिल्कुल हिंट दे चुके हैं, कंफर्म ही समझ लो। इन्होंने बोल दिया है कि मेरा एक बिजनेस है जो मुझे करना है, एक तरह से आ, ये कहना चाह रहे हैं कि मैं अगले साल compete करना चाहता हूँ, बिकॉज ये अभी एक उभरते हुए प्लेयर हैं। हमें मालूम है कि इनका आर्नोल्ड क्लासिक टाइटल जब इनकी विक्ट्री थी तो सबसे ज़्यादा लोग खुश हुए थे। अभी इस साल क्या हुआ, ब्रैंडन करी के जीतने से लोग खुश ही नहीं हुए। अब ये अगले साल आएंगे अपना टाइटल डिफेंड करने, तो डेफिनेटली आर्नोल्ड की पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ेगी। इस बार ना गिरी हुई पॉपुलैरिटी थी, चाहे मानो चाहे ना मानो, ये सच बात बता रहा हूँ मैं। लोगों को उतना पसंद ही नहीं आया आर्नोल्ड क्लासिक, ज़्यादा लोगों ने देखा भी नहीं, क्योंकि जो मेन प्लेयर थे ना वो निक वॉकर थे और वो चमक कहीं ना कहीं दूर हो गई इस बार के आर्नोल्ड से, और विलियम बोनैक को जिताया नहीं, तो ये यहाँ पे प्रॉब्लम हो गई थी। इस बार हमें मालूम है कि निक वॉकर अपने कोच से अलग हो गए थे। अभी इसके पीछे वजह कई सारी बताई गई, जिनमें से कि एक ये थी कि हाँ भाई उनके कोच और दूसरे एथलीट्स पे ध्यान दे रहे थे और निक चाहते थे कि वो सिर्फ मेरे साथ ही रहे, ये एक वजह थी। बाकी एक वजह और उड़ी उड़ी खबर से ऐसी आ रही थी, र्यूमर आ रही थी, साफ बताऊं कि निक इस बार का आर्नोल्ड खेलना चाहते थे और मैट जेंसन ये चीज़ नहीं चाहते थे, वो चाहते थे ओलंपिया पे सीधा फोकस करें। तो जहाँ तक है इसीलिए 2023 में दोबारा compete करने उतरेंगे आर्नोल्ड में, और फिर आर्नोल्ड पॉसिबली अपनी उसी एक पॉपुलैरिटी पे होगा जो होना चाहिए उसे। निक अभी यार इंप्रूव हो रहे हैं, जैसे कि इनके साथ में हमेशा लोगों ने क्रिटिसाइज़ करा है ना, इन्होंने हर चीज़ अपनी इंप्रूव करी है। गट इन्होंने कंट्रोल कर लिया, अपनी फ्रंट और बाइसेप में भी बहुत अच्छी एक वी टेपर दिखा पाते हैं, पर लेग्स कहीं ना कहीं निक के अभी भी कमज़ोर पड़ते हैं, क्वाड्स में वो फुलनेस नहीं आती। अभी एक रिसेंट पोस्ट के जरिए निक ने ये बात बोली है कि अगर अब लोगों को क्वाड्स चाहिए तो मैं क्वाड्स भी दूंगा। पिछली बार ये चीज़ बैक के लिए इन्होंने लिखी थी, सेम पोस्ट के बैक मैं अब अच्छी दूंगा, तो बैक इंप्रूव करके लाए भी थे आर्नोल्ड क्लासिक में। इस बार ओलंपिया का बहुत लंबा टाइम खींचेगा, अभी सात आठ महीने पड़े हैं, क्वाड्स इंप्रूव करके ला सकते हैं, बहुत अच्छी फुलनेस ला सकते हैं। और निक इसीलिए यार सबसे ज़्यादा फेवरेट एथलीट हैं, सच बताऊं तो लोग इसीलिए ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हैं उनसे, क्योंकि वो ना सुन रहे हैं फीडबैक को और जा रहे हैं आगे। तो ये उम्मीद है, इसीलिए आर्नोल्ड में जब अगले साल आएंगे ना तो आर्नोल्ड की हाइप ऊपर उठाएंगे, वहाँ पर ले जाएंगे जहाँ पर वो होनी चाहिए थी। इस साल हमने मिस कर दिया। दोस्तों उसके बाद अगला अपडेट आता है, मतलब धमाका सा मच गया है अभी जब से PHIL HEATH ने ये कुछ फ़ोटोज़ डाली है। सच में लग ही रहा है कि ना compete करने के लिए बिल्कुल ये तैयार हो रहे हैं। आ, फिल की बॉडी आप ये समझ के देखो कि बिल्कुल ये डाउन जाते जा रहे थे काफ़ी लंबे अरसे से, और मसल्स इन्होंने लूज़ कर दी थी। पिछले साल तो बहुत ही छोटे हो गए थे ये, निमोनिया हो गया था इनको। तो अभी इन्होंने वापस से अपने मसल मास गेन करा है, तो इसका मतलब अब क्या ये ओलंपिया में वापस आएंगे इस साल, क्योंकि एक साल छोड़ के एक साल आ रहे हैं, ऐसा कर रहे हैं। मैं आपको सच बात बताऊं, ये सब जो सिचुएशन सभी जो बातें उठ रही हैं अभी इनके पीछे कोई क्लू नहीं है। ये डैन सॉलोमन से मिले ज़रूर थे और ओलंपिया की बातें भी हुई थी, हुई होंगी जब मिल रहे हैं उनसे, तो ये बिल्कुल हो सकता है इस बार के ओलंपिया में आ जाएं। बात करते हैं इस बॉडी की। ये जो बॉडी आपको दिख रही है ना, ये बॉडी कहीं से भी क्लोज नहीं है एक मिस्टर ओलंपिया साइज़ के, जो एक बॉडी बिल्डर कैरी करता है। चाहे ब्रैंडन करी हो, चाहे बिग रैमी हो, चाहे खुद PHIL HEATH हो 2017 के 18 के, उनको जाके देखो, आपको पता लगेगा मिस्टर ओलंपिया कैसी लुक कैरी करता है ऑफ सीजन। ऑफ सीजन ये लुक पता है कैसी है? ये लुक आपको खुश करने के लिए, हमें खुश करने के लिए ज़्यादा है। स्ट्रीमलाइन वेस्ट, फिल के साथ जो प्रॉब्लम्स थी, लोग जो शिकायत करते थे, अब वो शिकायत दूर हो गई। फिल आज तक कभी अपनी बॉडी नहीं दिखाते थे, पूरे साल कवर रहते थे, अब बहुत ज़्यादा बॉडी दिखाने लग गए हैं, स्टमक दिखाने लग गए हैं, देखो मेरा गट अंदर चला गया, मैं वैक्यूम कर लेता हूँ, कुछ महीने पहले ये सब चीज़ें थी। ये चीज़ें वो हैं जो आप देखना चाहते हो। ये स्टेज वाली लुक से एक दूसरी लुक है, डिफरेंट है, दूर है वहाँ से। फिल आपको लग रहा है कि इनकी बॉडी इंप्रूव हुई है, साइज़ ज़्यादा हुआ है, मैं मान रहा हूँ ये चीज़ है बिल्कुल, लेकिन ये पिछले साल की कुछ फ़ोटोज़ है, जून 10 पे मैंने वीडियो बनाई थी इनके ऊपर, इनका साइज़ कितना अच्छा लग रहा है। और ये ठीक 10 दिन पुरानी बॉडी है जिसमें ये बहुत छोटे लग रहे हैं पैट्रिक किया कि कितने दिन में साइज़ अचीव कर लिया फिल ने? 10 दिन में। मैं सही बताऊँ ये साइज़ एक्चुअली में साइज़ नहीं है, सिर्फ पंप है। अब इस वाले अभी की बात कर लेते हैं। आज PHIL HEATH बहुत बड़े लग रहे हैं। ये 18 मार्च की इनकी फिजिक है, कितने स्मॉल लग रहे हैं, नॉर्मल बिल्कुल लग रहे हैं। कितनी जल्दी ये साइज़ अचीव कर लिया इन्होंने 18 मार्च से अभी तक के आज के साइज़ की बात कर लो, लगभग वही 13-14 दिन। ये साइज़ ज़्यादा करके मैं आपको बता रहा हूँ, एक पंप से आ जाता है PHIL HEATH जब पंप करते हैं ना, उनकी वीडियोस देखो, अभी की वीडियोस देखता हूँ मैं तो लगातार फॉलो करता हूँ सारे एथलीट्स को, तो पता रहता है बहुत ज़्यादा वो फूल जाते हैं, उनकी बॉडी में ऐसा लगता है कि वापस पुराने वाला साइज़ आ गया है। ये पंप्ड फिजिक है जो आपको जिम के अंदर टाइट करके दिखाई जा रही है ना, ये हाथ टाइट कर रहे हैं। ओलंपिया बॉडी से ये बॉडी दूर है। सबसे बड़ी बात है, अगर ओलंपिया में इनको आना है ना, ये आ जाएंगे। बहुत लंबा टाइम है, दिसंबर में होने वाला है। मैंने आपको एक बार पहले भी ये बात बोली थी, साइज़ वापस से गेन करना कोई बड़ी बात नहीं है इनके लिए। ये अभी की लुक पे मत जाओ, मैंने बताया ये लुक तो खुश करने के लिए ज़्यादा है, पर साइज़ एक्चुअल जो वो चाहिए ना, वो भी गेन कर लेंगे और दो महीने में वो लुक भी कैरी कर लेंगे उतना साइज़ जो एक्चुअली में है। मेन बात ये आती है कि PHIL HEATH ये अपडेट्स चाहे दिखाए या ना दिखाए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो ओलंपिया में खेलने वाले हैं, हमें ये चाहे मत दिखाओ, पर मेन ये जो आपको दिखाए जा रहे हैं इसलिए ताकि एक हाइप बनी रहे, मार्केट बनी रहे एक एथलीट की कि हाँ भाई मैं अभी भी हूँ यहाँ पर और मेरे बारे में बातें होती रहे। ये चीज़ बहुत बड़ी होती है। अगर ये खेलते हैं, मैं मानता हूँ एक अच्छी प्लेसिंग भी ले आएंगे, फर्स्ट की बात नहीं करता, फर्स्ट के लिए कंसिस्टेंसी चाहिए होती है, लगातार बने रहना पड़ता है, कोई भी स्पोर्ट इनफैक्ट कंसिस्टेंसी पे चलता है, ये दो दो साल का एक एक साल का गैप लेकर के नहीं हो सकता। तो इसीलिए अभी ये बॉडी दिखाई जा रही है जो आज तक इतनी कवर्ड अप रहते थे, प्रोफेशनल एक एथलीट थे, नहीं दिखाते थे बॉडी। तो अभी PHIL HEATH उस जोन में नहीं है जो एक ओलंपिया लेवल का एथलीट रहता है। ये अभी ज़्यादा फैंस से एंगेजमेंट चाहते हैं। अब ये बात करते हैं कि क्या ये रिटायर हो चुके हैं। मेरे हिसाब से इसका आंसर है नहीं, ये ज़रूर एक शो खेलेंगे। और वो शो कौन सा हो सकता है, यहाँ पर सारी स्पेकुलेशन है, लेकिन मैं फिर भी एक बहुत अच्छा इसके पीछे प्रूफ रख के और एक लॉजिक रख के आपको समझाना चाहता हूँ कि वो शो ओलंपिया ही होगा। ज़्यादा करके यही चांस बनते हैं, क्योंकि आर्नोल्ड प्रमोटर्स इनको बहुत बार पहले बुला चुके हैं।
पर वो प्रमोटर्स ये तो चाहते हैं कि PHIL HEATH मेरे शो में आए, लेकिन उनको पैसा नहीं देना चाहते। वहीं PHIL HEATH कहते हैं मैं आ रहा हूँ, मैं वैल्यू लेकर आ रहा हूँ, मेरी वजह से एंगेजमेंट बढ़ता है, शो की पॉपुलैरिटी बढ़ती है, मैं तो अपना पैसा लूँगा। कोई भी बड़ा एथलीट ये बात करके चलता है, मैं चाहे शो हारूँ या जीतूँ मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अलग से मेरा इतना वैल्यू है, मेरे को उतना पैसा चाहिए। अभी क्या होता है, ब्रैंडन करी नहीं ला पा रहे ना, शो जीत गया आर्नोल्ड का, लेकिन वो एक वैल्यू नहीं ला पा रहे ना, शो के अंदर एंगेजमेंट नहीं पैदा हो पा रही है, कोई भी नहीं ला पा रहा, तो जो लाएगा ना वो पैसा अपना लेता है। तो PHIL HEATH वो चीज़ मांग रहे हैं जो प्रमोटर्स नहीं देते आर्नोल्ड के। टोनी डर्टी ने भी इनके साथ में किया था कि आर्नोल्ड ऑस्ट्रेलिया खेलने आ जाओ मेरा, लेकिन मैं पैसा नहीं दूंगा। जब PHIL HEATH ने उनको पैसे के लिए बोला तो मना कर दिया उन्होंने। तो वो ये इसलिए आर्नोल्ड जैसे शोज़ नहीं खेल रहे, चाहे ब्राज़ील हो, ऑस्ट्रेलिया हो या मेन ओहायो उठा लो आप, इन शोज़ में PHIL HEATH नहीं दिखते। मेन Olympia में इसलिए दिख जाती है क्योंकि वो उस लेवल से नीचे नहीं गिरना चाहते। सबसे बड़ी बात है, अभी अगर आर्नोल्ड में खेल करके रिटायरमेंट अनाउंसमेंट कर देंगे ना तो लोग कहेंगे यार PHIL HEATH का करियर कैसे डाउन गया है। पर Olympia में हर एक एथलीट रिटायरमेंट अनाउंसमेंट करता है, चाहे रॉनी कोलमैन हो, चाहे कटलर हो, चाहे डेक्स्टर जैक्सन को देख लो आप दो साल पहले, Olympia से ही एथलीट वापस जाता है। Olympia मेरे हिसाब से एक ही ज़रूर खेलेंगे। फिल ने ये बात पहले बहुत बार बोल रखी है कि मैं अपने फैंस को ना बीच में ऐसे लटका के नहीं छोड़ूंगा, मतलब वो काई ग्रीन की पर्सपेक्टिव उसके उनके रेस्पेक्ट में बोल रहे थे। मैं ऐसा नहीं करूँगा कि कभी भी गायब हो गया और फैंस को सिर्फ वो होता है ना कि गोली दे देना कि इस साल खेलूंगा उस साल खेलूंगा, जैसे काई ग्रीन हमेशा करते ही रहते हैं, एक फेक हाइप अपनी क्रिएट करते हैं। फिल ने कहा था मैं क्लियर रखूंगा, जब क्विट करूंगा ना, रिटायरमेंट लूंगा, बोल के जाऊंगा। तो एक एथलीट जो होता है ना सही में, जो लंबा एक इस तरीके से जाता है खेलते हुए कंसिस्टेंट, कितने कंसिस्टेंटली खेलते हैं PHIL HEATH यार, दो हज़ार आठ से लगातार इतना टॉप पे बने रहे। ऐसा एथलीट जब जाएगा ना तो वो बोल के ही जाएगा, स्टेज से ही विदा लेगा वो। तो मेरे हिसाब से PHIL HEATH एक शो ज़रूर खेलेंगे, मोस्ट प्रोबेबली Olympia। प्लेसिंग मैं बात नहीं कर रहा हूँ फर्स्ट की या सेकंड की। अगर ये रिटायरमेंट वाली बॉडी होती ना तो PHIL HEATH ऐसे दिखते ही नहीं। रिटायरमेंट के बाद जे कटलर कैसे दिखते थे दो हज़ार तेरह से चौदह में, एक साल में पता लग गया था, फ़र्क पता लग जाता है। रॉनी कोलमैन कैसे दिखते थे, डेक्स्टर देख लो अभी कैसे दिखते हैं, वो साइज़ नहीं है, पर फिल्म में फिर भी एक बहुत अच्छा मीडियोकर साइज़ इन्होंने कैरी किया हुआ है, एक, अ, उन रिटायर्ड बॉडी बिल्डर से बेहतर, लेकिन ना Olympia के बराबर नहीं है। तो Olympia में आ सकते हैं वापस उतना साइज़ लेकर के, इस साल भी दिख सकते हैं और मेरे हिसाब से रिटायरमेंट तभी लेंगे, अभी रिटायर नहीं हुए। ऑल्दो इनके कोच हैनी रम्बॉट का मानना है कि फिल को कुछ भी प्रूव करने की ज़रूरत नहीं, उनको रिटायर हो जाना चाहिए। आप लोग बताओ आपका इस फिजिक पे क्या कमेंट है। मेरे हिसाब से फिजिक अच्छी है बहुत, बिल्कुल प्लेज आप कर सकते हो इस टाइम पे, कोई इतना अच्छा नहीं दिखता मेरे हिसाब से, लेकिन रिटायर्ड नहीं है। अगले अपडेट की बात करूं तो बुएंडिया वापस आ गए अपना वही वाला टैग लेकर के, फाइट फॉर फाइव वाला। ये पिछले दो साल पहले भी करीबन ये टैग यूज़ कर रहे थे कि मैं फिफ्थ टाइटल के लिए दोबारा आ रहा हूँ, इस बार फिर ये कह रहे हैं। अब जेरेमी कुछ पिछले साल तक बहुत ज़्यादा मायूस थे, अपना वज़न वगैरह ड्रॉप कर दिया था, मसल्स लूज़ कर दी थी। तब मैंने बोला था, मैंने कहा ये बहुत जल्दी ये सब चीज़ें ना एकदम एथलीट चेंज कर लेते हैं और ये बस थोड़े टाइम की एक मायूसी होती है, एथलीट को लगता है मेरी मसल्स चली गई, फैट चढ़ गया, ये चीज़ें एकदम ट्रांसफॉर्म होती है। और जेरेमी ने वो एकदम ट्रांसफॉर्मेशन कर लिया, अभी काफ़ी अच्छा साइज़ मेंटेन कर रहे हैं।
श्रेडिट भी है। अब इन्होंने कमेंट्स पे डाल दिया है कि आ, लोग कमेंट करेंगे पच्चीस हज़ार कमेंट अगर पार हो गए तो मैं खेलने आ जाऊँगा 2022 या 2023 में। अभी वही है जो काई ग्रीन करते हैं ना मोस्ट प्रोबेबली अपने फैंस के साथ में उनको टीज़ करना, वही चीज़ चल रही है। अगर इनका कंफर्म होगा ना, एक एथलीट का अगर कंफर्म होगा और लोग मना करते रहेंगे, वो खेलने उतरेगा स्टेज पे। और अगर चाहे लोग हाँ बोले या ना बोले उसको नहीं फ़र्क पड़ता, उसको रेडी हो गया तो वो आ जाएगा। अभी जेरेमी की जो भी प्लान्स हैं इन्होंने अभी सामने नहीं रखे, कुल मिला के बात ये आती है। अभी एक पोस्ट ये भी डाला था ना कि मैंने कोई बैंड ज्वाइन कर लिया है, बॉडी बिल्डिंग के लिए लिखा था आई विल मिस यू ऐसा कुछ करके, मतलब वही काई ग्रीन वाली हरकतें चल रही हैं फुल ऑन। मेरे हिसाब से अगर ये खेलना चाहे ना, ये अभी भी उसी तरीके से आके खेल सकते हैं। देखो जेरेमी एक किंग रहे हैं हमेशा मेंस फिजिक डिवीजन के, इन्हीं की वजह से डिवीजन जानी गई है। आज तक भी वो कमी खलती है कि एक सबसे बड़ा किंग कौन है, क्योंकि ब्रैंडन को सब लोग उस तरीके से नहीं देखते, हेनरिक्सन वाले ब्रैंडन की बात कर रहा हूँ, उनको लोग उस नज़रिए से नहीं देखते एज अ चैम्प के वन साइडेड विनर खड़ा हुआ है। जेरेमी को पर ऐसे देखा जाता था। अभी फिजिक बहुत ज़बरदस्त लग रही है, टॉप क्लास इनकी लग रही है एटलीस्ट इन वीडियोज़ में। और मेंस फिजिक कोई ऐसी डिवीजन नहीं है कि आप चेज़ ना कर सको, मेंस बॉडी बिल्डर्स की तरह अलग ही लेवल पे चले जाते हैं। इनको अभी यार वो आए थे एरिन बैंक्स, कहाँ से स्टार्ट हुए हैं 2019 में कुछ थे भी नहीं, अभी कहाँ चले गए हैं। तो मेंस फिजिक वाले बहुत जल्दी ऊपर जाते हैं, क्लासिक फिजिक वाले तो और भी जल्दी ऊपर चले जाते हैं। तो यहाँ पर जेरेमी अगर आना चाहे खेल सकते हैं किसी भी साल, 2022 हो चाहे 2023 हो। और इनको तो क्वालिफिकेशन की भी कोई ज़रूरत नहीं है, पूरे लाइफ टाइम के लिए क्वालिफाइड है, being a four time men's physique champ, कोई दिक्कत ही नहीं होने वाली है। जब तक स्टेज पे नहीं चढ़ते हाइप बहुत बढ़िया क्रिएट करके रखेंगे। और स्टेज पे चढ़ने के बाद ऑब्वियसली लोगों को वो होता है ना डिसअपॉइंटमेंट, फिर उसके बाद आती ज़रूर है, क्योंकि आपकी हाइप ही इतनी ऊंची हो चुकी होती है एक एथलीट के साथ में, आप फिर मायूस हो जाते हो। लेकिन उससे पहले की हाइप वो ज़रूरी है शो पॉपुलर करने के लिए, उसको एक तरह से बेचने के लिए लोगों के बीच में। बाकी आप बताओ क्या लगता है आपको उनका फ्यूचर? देखो मैं पर्सनली ये मानता हूँ पहले दूसरे शो से तो नहीं उतना अच्छा कर पाएंगे, लेकिन इसमें कंसिस्टेंसी के साथ अगर खेलेंगे मेंस फिजिक में फिर उस टॉप मुकाम तक चले जाएंगे। ज़्यादा मैंने बताया टाइम लगता ही नहीं है, मेंस फिजिक वाले बहुत जल्दी ऊपर चढ़ते हैं। डिपेंड करता है जेरेमी के साथ कोचिंग कौन उनको दे रहा है, क्योंकि हैनी रम्बॉट थे वो हमेशा कंडीशनिंग नेल करवा दिया करते थे वो लास्ट वाला शो छोड़ करके। मेंस फिजिक ऐसा कोई गेम नहीं है, आंड्रे फर्जूसन अभी ऊपर नहीं जा रहे सिर्फ अपनी कंडीशनिंग के कारण ही तो पीछे हो जा रहे हैं, नहीं तो आंड्रे कितने खतरनाक एथलीट है, साइज़ तो उनमें है ही नहीं ज़्यादा। तो मेंस फिजिक अभी भी उस तरीके से है, आपको कंडीशन अगर बढ़िया आते हो आप ले जाओगे। जेरेमी को अभी स्टेज से दूर हुए काफ़ी साल हो चुके हैं और मुझे लगता है अभी वो यहीं पर ही चूक करेंगे, इसी चीज़ का उनको खामियाजा भुगतना पड़ेगा, कंडीशन नहीं आ पाएंगे वो। पर अभी जेरेमी जिस तरह दिख रहे हैं अल्टीमेटली इंप्रेसिव लग रहे हैं। इस वक्त दोस्तों आता है अगला अपडेट, और यहाँ पर अभी करंट जो बॉडी बिल्डर्स खेलने वाले हैं जिन कॉम्पिटिशन्स में, ज़रा उनकी बात कर लेते हैं। अब देखो मैंने बताया था अभी कि अगले महीने से कॉम्पिटिशन्स की लाइन लगने वाली है। अभी कॉम्पिटिटर्स का लेकिन ज़्यादा नाम अनाउंस होना शुरू नहीं हुआ है। तो फिलहाल जस्टिन रॉड्रिग्यूज आए हैं निकल के, जो होता है ना मोर्चा संभालते हुए कि मैं सबसे पहले लीड करूँगा, तो ये अभी क्लियर कर दिया इन्होंने, ये अगले महीने खेलने वाले हैं दो शोज़ में। अब से छः हफ्ते बाद होने वाला है इंडी प्रो चौदह तारीख को, उसमें खेलेंगे। फिर उसके एक हफ्ते बाद न्यूयॉर्क प्रो भी हो जाएगा, इक्कीस तारीख को ही हो रहा है मई में, उसमें भी खेल लेंगे। तो ये लगातार बैक टू बैक दो शोज़ खेलने वाले हैं। मेरे हिसाब से जस्टिन बहुत, देखो हमें पता है अभी तक का बेस्ट पैकेज दिखा के जा रहे हैं।
उनको मतलब हराना आसान नहीं है, वो इस लेवल के अब बॉडी बिल्डर बनते जा रहे हैं। आर्नोल्ड में बेस्ट दिखे, बॉस्टन में और भी टॉप चले गए और टाइट और हार्ड हो गए थे। जस्टिन कंसिस्टेंट तो है ही, पिछले सालों से लगातार दिख रहे हैं, लेकिन इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं उसके ऊपर, वो चीज़ ना बहुत ऊपर ले जाती है एक एथलीट को। तो मेरे हिसाब से ज़्यादा बड़ी बात नहीं होनी चाहिए इंडी प्रो इनके लिए जीतना, चाहे लाइनअप में कोई भी हो। हाँ, इयान वेलियर आ जाते हैं तो बात अलग है, और स्टीव कुकलो भी, पर जस्टिन ना ज़्यादा तेज़ी से इंप्रूव हो रहे हैं इन दोनों एथलीट से। ये टाइम ऐसा है कि आगे बढ़ते जा रहे हैं अपने करियर में। ये जो है ना स्टीव, ये बहुत पुराने एथलीट है और ये अब जाके पीक कर रहे हैं। कितना लंबा करेंगे ये नहीं मालूम, लेकिन जस्टिन बढ़ते जा रहे हैं, यहाँ से अभी चढ़ना शुरू हुए हैं, तो इसलिए जस्टिन ज़्यादा खतरनाक मैं बता रहा हूँ। लेकिन अच्छा कंपटीशन होगा इंडी में भी और न्यूयॉर्क में भी, क्योंकि मुझे लग रहा है मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर आपको ना स्टीव कुकलो देखने को मिल जाएंगे इनके खिलाफ खड़े होकर के। तो ये इनके अपडेट्स हैं, इनके आने वाले दो शोज़ अभी रहेंगे। देखते हैं उस लाइनअप में अब कौन कौन ऐड होता है। चार्ल्स ग्रिफिन एक ये नाम निकल के आते हैं, ज़्यादा पॉपुलर नाम नहीं है, पर चार्ल्स में एक थिकनेस अच्छी है, एक मास अच्छा है, थोड़ी टू ट्वेल्व टाइप इनकी बॉडी लगती है, शॉर्ट टॉर्सो के लगते हैं, पर बॉडी बहुत ही राउंड राउंड सी आती है। तो अभी इनकी फिजिक ऐसी लग रही है, और ये भी खेलेंगे इंडी प्रो में, इन्हीं के साथ जस्टिन के अगेंस्ट खड़े होंगे, तो चार्ल्स भी एक अच्छा मुकाबला दे सकते हैं। ये वाली फ़ोटो मुझे इनकी बड़ी अच्छी लगी, शोल्डर में हार्डनेस के साथ में स्ट्राइएशन पड़ रही है, ये चीज़ दिखाती है कि बॉडी बिल्डर में ना थिकनेस अच्छी है और मसल्स हार्ड दिखाएगा वो स्टेज पे, बशर्ते कंडीशन आता है। अगर कंडीशनिंग नहीं है तो कुछ नहीं है, कोई सेपरेशन कोई हार्डनेस की वैल्यू नहीं होती। इन्होंने सबसे बड़ी बात है वैक्यूम करना सीख लिया। इनके साथ प्रॉब्लम थी हर्निया की सर्जरी हुई थी इनकी दो, 2018 में, वही PHIL HEATH के साथ ही समझ लो उसी टाइम पे। उसके बाद इन्होंने वैक्यूम की प्रैक्टिस करनी शुरू करी है और उसके बाद आज ये जाके वैक्यूम कर गए। इन्होंने बताया एक टाइम ऐसा था कि एक दिन ऐसा आया कि मैंने अचानक से वैक्यूम हिट कर लिया और वो इम्पॉसिबल सी चीज़ थी कि गट था और उल्टा वैक्यूम हिट कर गए। फिर धीरे धीरे करके प्रैक्टिस बनाई तो अब होने लग गई है। तो ये चीज़ आजकल बॉडी बिल्डर्स कर रहे हैं अपने गट पे काबू पाने के लिए। और इसी चीज़ से याद आया, फ़िलहाल हमारे फेवरेट हसन मुस्तफ़ा, वो भी वैक्यूम का ट्राई कर रहे हैं और ये मुझे लगता है कर लेंगे हसन भी, क्योंकि ना देखो वही वाली बात आ जाती है कि एकदम से वैक्यूम नहीं लगता है, पर स्लोली करते करते ना लग जाता है। बल्कि चार्ल्स ग्रिफिन का तो कहना था अचानक से मेरा लग गया, मेरे को खुद ही विश्वास नहीं हुआ। तो ये उनका एक्सपीरियंस खैर है। ऐसे हमने PHIL HEATH के साथ देखा, वो भी करने लग गए हैं। तो हसन मुस्तफ़ा के साथ गट की सीरियस प्रॉब्लम है, वो भी वैक्यूम करना स्टार्ट कर चुके हैं। मुझे उम्मीद है अच्छा करेंगे। इस बार हसन भी खेलेंगे, कौन से शो में मालूम नहीं अभी, वो ये मैं बता रहा हूँ, खुलासा नहीं हुआ, पर ये सारे जितने शोज़ लाइन लगा के आ रहे हैं ना, पाँचवें महीने मई में, फिर जून में, लगातार शोज़ देखने को आपको मिलने वाले हैं। यही सब एथलीट्स आपको खेलते हुए दिखेंगे। इयान वेलियर नेक्स्ट अपडेट इनका आता है, चलो जी इनकी बात कर लेते हैं। इयान वेलियर इस वक्त पे 303 पाउंड्स पे अपना ऑफ सीजन ख़त्म करके बैठे हैं। पिछले साल इन्होंने ऑफ सीजन ख़त्म 288 पाउंड्स पे किया था, तो एक बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट है। पर मैं सही बताऊं, ऑफ सीजन आप कितनी भी हैवी पे जाके ख़त्म कर सकते हो, डिपेंड करता है आप कितनी कैलोरीज ले रहे हो। 303 क्या 310 315 पे भी ख़त्म कर सकते थे। मेन बात आती है जब आप स्टेज पे चढ़ रहे हो तो पिछली बार जब चढ़े थे उससे अब तक कितने भारी हुए हो, वो होता है मेन कि आपने प्योर मसल्स ऐड करी है, कितनी करी है, तब समझ आती है कहानी। तो इयान वेलियर अभी अपना ऑफ सीज़न ख़त्म कर चुके हैं। मुद्दे की बात यह है, इसका मतलब अब ये प्रेप करना स्टार्ट करने ही वाले हैं। अब चार्ल्स ग्रिफिन और जस्टिन की तरह छः वीक्स आउट तो लग नहीं रहे, तो खेलेंगे जहाँ तक है छठे महीने जून में आकर के ही कोई ना कोई शो। और ईयान देखो, फिर वही वाली बात आती है, ईयान एक बहुत फेवरेट जजेस के एथलीट हैं, इनके लिए जीत हासिल करना ज़्यादा मुश्किल कभी भी नहीं रहता है, ये प्रो शोज़ जीत ही जाते हैं। मेरे हिसाब से ईयान एक अच्छा पिछली बार से पैकेज लेकर आए और इम्प्रूवमेंट्स जो ये कह रहे हैं वो अच्छी आए स्टेज पे। और क्या चाहिए यार, लोग क्रिटिसाइज़ इसी बात पे करते हैं जब उनको लगता है डिजर्विंग इंसान नहीं जीता। जैसे ईयान को बहुत क्रिटिसाइज़ पिछली बार किया था, इस बार ब्रैंडन को उस चीज़ का सामना करना पड़ा। अच्छी फिजिक आती है, कंडीशन आती है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, कोई किसी का यहाँ पर कोई वो थोड़ी ना हेट थोड़ी ना करता है। तो ईयान के लिए देखते हैं ये क्या लेकर के आते हैं, होप फॉर द बेस्ट. अब दोस्तों मैंने अभी विलियम बोनैक की बायोग्राफी डाली थी और बहुत कम लोगों ने देखा है उसको। मैं थोड़ा सा उसमें <laughs> हैरान हुआ क्योंकि बोनैक की बायोग्राफी सही में एक one of the interesting biographies हो सकती हैं जो मैंने आज तक भी बनाई हो। सेकंड पार्ट तो और भी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आप लोग देखो उस वाली बायोग्राफी को, आपको जान के ना हैरानी होगी वो किस किस्म के थे अपनी ज़िंदगी में, क्या से क्या बन गए हैं। इतना चेंज किसी एथलीट की पर्सनल नेचर में कैसे आ सकता है। सेकंड पार्ट में तो पता नहीं क्या क्या ही होगा, तो इंतज़ार करना आप। सेकंड पार्ट में लाता हूँ करीबन अभी दो दिन बाद, तो बस उसमें मिलते हैं। दोस्तों अभी के लिए सारे के सारे अपडेट्स मैंने आपको पॉसिबल बता दिए एंड बस इस वाली वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं नई वीडियो में, नई वीडियो के विलियम बोनैक की बायोग्राफी में सेकंड पार्ट। तब तक के लिए स्टे ट्यून, गुड बाय, शुक्रिया।